मन की गुलामी। एक बार एक महात्मा बाजार से होकर गुजर रहे थे। रास्ते में एक व्यक्ति खजूर बेच रहा था। उस महात्मा के मन में विचार आया कि खजूर लेने चाहिए। उसने अपने मन को समझाया और वहां से चल दिए, किंतु महात्मा पूरी रात भर सो नहीं पाए। अगले दिन वह विवश होकर जंगल में गए और जितना बड़ा लकड़ी का गट्ठर उठा सकते थे उन्होंने उठाया। उन महात्मा ने अपने मन से कहा कि यदि तुम्हें खजूर खाने हैं तो यह बोझ उठाना ही पड़ेगा। महात्मा थोड़ी ही दूर चले कि गिर गए, फिर चलते और गिर जाते। उनमें एक गट्ठर उठाने की हिम्मत नहीं थी, लेकिन उन्होंने लकड़ी के भारी भारी दो गट्ठर उठा रखे थे। दो ढाई मील की यात्रा पूरी करके वह शहर पहुंचे और उन लकड़ियों को बेचकर जो पैसे मिले उससे खजूर खरीदने के लिए जंगल में चल दिए। खजूर सामने देखकर महात्मा का मन बड़ा प्रसन्न हुआ। महात्मा ने उन पैसों से खजूर खरीदे, लेकिन महात्मा ने अपने मन से कहा कि आज तूने खजूर मांगे हैं, फिर तेरी कोई और इच्छा होगी। कल अच्छे अच्छे कपड़े और स्त्री मांगेगा, अगर स्त्री आई तो बाल बच्चे भी होंगे, तब तो मैं पूरी तरह से तेरा गुलाम ही हो जाऊंगा। सामने से एक मुसाफिर आ रहा था। महात्मा ने उस मुसाफिर को बुलाकर सारे खजूर उस आदमी को दे दिए और खुद को मन का गुलाम बनने से बचा लिया। यदि मन का कहना नहीं मानोगे तो इस जीवन का लाभ उठाओगे, यदि मन की सुनोगे तो मन के गुलाम बन जाओगे। कहानी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thanks for watching.